असलाम उलेकुम डियर स्टुडेंट्स वेलकुम तो अवर चैनल इन्नोवेटिव लीडर्स इन वर सीरीज आफ वीडियोज अन टॉपिक काइट्स अफ प्रोनाउन तोडे वी लेर्न आउट रेसिप्रोकल प्रोनाउन्स एंड देयर यूज इन सेंटेंस अज असी रेसिप् एक दियानन में उननन जे इस्तेमाल में गल्सओ का नहीं, जेकरें हमाँ चायो सो था कई हुए गल्सओ की बड्यर्स इन वर जाएए, बड़ कमल वीडियो डिसो तच जी में हना रेसिप्रोकल प्रोनाउनS के सुठें नमने साथ समझी цहो. रेसिप्रोकल प्रोनाउन जमीर मुबादला The pronoun which shows the mutual effect of a noun in a sentence is called reciprocal pronoun. वो जमीर येको जुमले में इसम जे बाहिमी या गडल तलुक के जाहिर करे ता उननके जमीर मुबादला reciprocal pronoun चेबुआ है. Reciprocal pronouns help prevent repetition within sentences. Reciprocal pronouns असाखे जुमलन में सागी गाल पर जाएन का बचाई दाहिन. We use reciprocal pronouns when two or more people do the same thing. जने बय या बिन खावदी का मानू साग्यो कम कन दाहिन तासी reciprocal pronouns चो इस्तेमाल कन दाहिन. There are two reciprocal pronouns, both of them allow us to make sentences simpler. Reciprocal pronouns जमीर मुबादला सिर्फ बाहिन, जियें, इच अधर and वन इन अधर. इनन बिनी जी माना सागी आहे पर इस्तेमाल में फरक आहे. Now in usage of reciprocal pronouns, first of all we will learn about use of each अधर. When we want to refer to two people, we will normally use each अधर. जड़ें असी बिन मानून बाबत गाल कन दाहिन, तैसी आम तोरते इच अधर इस्तेमाल कन दाहिन. For example, हिनन बिनी sentences के डिसो, साजिद helps अनीस in every problem. साजिद अनीस जी हर मसले में मदद करे थो. अनीस helps साजिद in every problem. अनीस साजिद जी हर मसले में मदद करे थो. जे करें अवा इनन बिनी sentences जो गजल मतलब कर ढ़नाओ, तैसी उनन बिनी sentences के बगेर मतलब तब्दील करने जे, reciprocal pronoun each other इस्तेमाल करे, बगेर repetition जे simple words में लिखंदा सीं, तै जुमलों थीं दो. साजिद अनीस helps each other in every problem. साजिद अनीस हिकबे जी हर मसले में मदद करन था. reciprocal pronoun जे इस्तेमाल जाकुज बिया example sign, we should respect each other. असांखे हिकबे जी इज़त करन घुरचे, टाम एंड जेरी लव एच अधर, टाम एंड जेरी हिकबे सा मुपत करन था. अम्तियाज अन्ट फरहाद गेव इच अधर ईद गिफ्ट्स, अम्तियाज अन्ट फरहाद हिकबे खे इद जातो फारिना, the two bikes hit each other, बिन मोटर साइकल उन्ट हिकबे खे टकर है हो. Now we will learn about use of reciprocal pronoun one another, आने असीं reciprocal pronoun one another जो sentences में इस्तेमाल सिखंदा सीं. When referring to more than two people, we will use one another, आसीं बिन खावदी का मानुन लाए one another इस्तेमाल कंदा हिउं. For example, जे करें ट्रे यां ट्रिन खावदी का छोकरा पान में विडी रहा हो जन्ट आसीं बगे रिपीटेशन जे reciprocal pronoun one another इस्तेमाल करें, उन्हें जे अमलके जाहिर कंदे 54 सीं ते, the boys are fighting with one another, जे यूजे जाब्या एक्जम्पल साहिन, they should respect one another, उनन के हिकबे जो इतराम करन गुर्चे, they should guide one another, उनन के हिकबे जी रहनुमाई करन गुर्चे, the kids are playing with one another in public park, बार हिकबे सां पबलिक पार्क में रान्द खेडी रहा हिन, the team members congratulated one another after winning the match, रान्द खटन खावपो ए टीम में नहीं कबे के मुबारक बात दिनी, now in the end we are going to summarize today's topic reciprocal pronoun, असी reciprocal pronoun each other बिन मान हुन जे बाहमी तालुक गडेल अमल खे जाहिर करन लाई इस्तेमाल कन दा हूं, एं reciprocal pronoun one another खे ट्रे या ट्रिन खावधी का मान हुन, जे गडेल अमल या बाहमी तालुक खे बयान करन लाई इस्तेमाल कन दा हूं, बियर इस्तुडन्स उमीद आहे तामारे सी प्रोकल प्रोनाउंस ते सुठे नमूने सा समझी विया हूं दा, जो फीड़बेक कमिट सी सूरत में जरूर नी दा।